दोस्तों, STUDY91 के यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज आप सभी के समक्ष भारतीय संविधान में अगले लेक्चर को लेकर हाजिर हूं। दोस्तों, आज हमारा 221वां लेक्चर है। जी हाँ दोस्तों, अगर संविधान की बात की जाए तो संविधान में आज हमारा 71 लेक्चर है, इकहत्तरवां लेक्चर है। ठीक है, देखिए इसी सेशन में, इसी सीरीज में 150 लेक्चर में आपको केवल इतिहास विषय पढ़ाया गया और उसके बाद दोस्तों संविधान स्टार्ट हो गया एक सौ इक्यावन नंबर से। ठीक है, इसी प्रकार आज हमारा क्या हो गया, 71 लेक्चर हो गया। आज की क्लास अगर आप देखते हैं तो आपके पास तैयार हो जाएंगे टोटल 6630 सवाल। मायने रखता है, यूट्यूब इतना बड़ा प्लेटफॉर्म है लेकिन आज तक किसी ने पाँच छः हज़ार सवाल पढ़ाया नहीं। ठीक है, आपको तो सीक्वेंस में सवाल मिल रहा है, डे बाय डे सवाल मिल रहा है और एक एक टॉपिक पर सवाल मिल रहा है। कोई भी ऐसा टॉपिक नहीं है जिस पर हम लोगों ने क्लास में चर्चा न किया हो। अच्छा, एक समस्या भी बच्चों की, मैं इतने मन से क्लास बनाता हूँ, इतना अच्छा अच्छा कंटेंट लेकर आता हूँ, लेकिन आपका क्या है ना कि जब तक आप पैसे नहीं खर्च करते हो, जब तक आप फीस नहीं भरते हो, तब तक आपको लगता ही नहीं कि कोई फ्री में भी अच्छी क्लास दे सकता है, नहीं लगता। ऊपर से आपके कमेंट कभी-कभी तो और इमोशनल वाले हो जाते हैं कि सर ये वही सर हैं जो, अ, फीस न लेने की बात करते थे। अरे भाई, फ्री में भी तो पढ़ा रहा हूँ, आप देखो ना कितने व्यूज आ रहे हैं। क्या आपके लिए क्लास इंपॉर्टेंट नहीं है? बहुत इंपॉर्टेंट। देखिए पूरा संविधान पर हम लोग चर्चा कर रहे हैं तो क्यों एक टॉपिक छोड़ दें, ये भी तो हमारे संविधान का ही पार्ट है जिसमें हम राष्ट्रीय प्रतीक से संबंधित सवालों के बारे में बातचीत करेंगे। आज मैं जब ये सवाल तैयार कर रहा था तो मुझे लगा काफी आसान सवाल है। कौन बच्चा नहीं चाहता, जानता कि हमारा राष्ट्रीय पशु जो है बाघ है? कौन बच्चा नहीं जानता कि राष्ट्रीय विरासत पशु हाथी है? ये बच्चा बच्चा जानता है। तो मुझे लगा कि इस चैप्टर में कुछ नया तड़का मारना पड़ेगा। तो दोस्तों यहाँ पे कुछ नए नए सवालों को मैंने ऐड किया और ऐसे सवाल जो आपको अपडेट करेंगे, जो आपके लिए जरूरी है जानना, क्योंकि ऐसे सवाल आपकी परीक्षा में पूछे जा सकते हैं। फिर मुझे लगा कुछ और चीजें देनी चाहिए। ठीक है, ये टॉपिक और कमजोर हो रहा है, इस टॉपिक को मजबूत करने के लिए और चीजें देनी चाहिए, इसीलिए मैंने इस टॉपिक में ऐड किया नए संसद भवन से संबंधित तमाम ऐसे तथ्य जिनके बारे में आपने सुना भी नहीं होगा। ठीक है, नहीं सुना, विश्वास करिए, आप वही सी टी जानते हैं और कहां पर की कौन सी थीम है यही जानते हैं ना। इसके अलावा भी हम बातचीत करेंगे ऐसी ऐसी बातें जो जानकर आपको लगेगा कि वाकई नितिन सर की क्लास में आने के बाद हमेशा कुछ नया सीखने को मिलता है। तो मैं यही कहूंगा दोस्तों, आप क्लास में बने रहिए, सीक्वेंस में चीजों को पढ़ते चलिए। अभी तो हमने दो सब्जेक्ट खत्म किया, आगे दोस्तों हम ज्योग्राफी पर आने वाले हैं, तो उसके लिए भी आप बिल्कुल तैयार रहिए। ठीक है, देखिए स्क्रीन पर दिखा भी दे रहा हूं, ये सारे सवाल हैं जो आपसे आपकी परीक्षा में पूछा जाता है। एक आसान सा सवाल देखिए, नए संसद भवन के निर्माण के लिए सागौन की लकड़ी का जो इस्तेमाल किया गया है, ये लकड़ी कहां से मंगाई गई? अगर सवाल परीक्षा में आए, मुझे बताओ कितने ऐसे बच्चे हैं जो इसका जवाब दे पाएंगे। आप क्लास को अटेंड करिए, आपको लगेगा कि वाकई हमने बहुत कुछ सीखा। ठीक है, स्टार्ट किया जाए क्लास को। सबसे पहला वही प्रमोशन वाला काम। ठीक है, STUDY91 के प्लेटफॉर्म से अलग-अलग बैच लॉन्च किए गए, बहुत सस्ते और बेहतरीन बैच। मैं कह रहा हूं एक बार विषय को पढ़िए और हमेशा हमेशा के लिए छुट्टी हो जाए। भारत का कोई भी एग्जाम आपको देना हो कभी टेंशन नहीं होगा अगर आपने ये सारी बैच ज्वाइन कर लिया तो। ठीक है, तो अलग-अलग विषय के लिए बैच अवेलेबल है, ये आप हमारे वेबसाइट एप्लीकेशन से, अ, प्राप्त कर सकते हैं। हमारा हेल्पलाइन नंबर है, कॉल करके संपर्क भी कर सकते हैं। स्टार्ट किया जाए आज की क्लास को। तो जो हमेशा बातें करता हूं मैं, कौन-कौन सी बातें, कि आज हमारा 221वां लेक्चर है। आज हम लोग कवर कर रहे हैं 6300 सवाल और हमारा टॉपिक क्या है दोस्तों, भारत के राष्ट्रीय प्रतीक। इसके पहले राष्ट्रीय प्रतीक का पार्ट वन आपको दिया गया था, पार्ट टू है, ठीक है। तो पार्ट टू में आगे की बातें हम लोग करने चल रहे हैं। एक आसान सा सवाल जो बच्चा बच्चा इसका उत्तर दे देगा कि भारत का राष्ट्रगीत कौन सा है। बहुत आसान सा सवाल, ठीक है। सर क्या ही छोटे मोटे सवाल आप पूछते हैं ना तो अच्छा नहीं लगता। देखो आपको तो पता है मैं तीस सवाल पढ़ाने वाला हूँ, आज तीस के बजाय पचास सवाल पढ़ाऊंगा, आज तीस की बजाय पचास पढ़ाऊंगा और मैं आपको विश्वास दिला दूं दस से ज्यादा आप जवाब नहीं दे पाओगे, केवल दस सवाल का जवाब दोगे, बाकी के पचास सवाल ना आपके लिए, सॉरी बाकी के चालीस सवाल आपके लिए बिल्कुल नए होंगे। तो भारत का राष्ट्रीय गीत कौन सा है, मुझे पता है बच्चों को जानकारी इसके बारे में कि वंदे मातरम जो है भारत का राष्ट्रीय गीत है। ध्यान दीजिएगा, कभी भी परीक्षा में दोस्तों जब आपसे राष्ट्रगान पूछे, क्या पूछे दोस्तों, राष्ट्रगान पूछे, तब आप क्या बताएंगे दोस्तों, राष्ट्रगान कौन सा है, यही जो जनगण मन है दोस्तों, ये राष्ट्रगान है। और वंदे मातरम, ठीक है, ये क्या दोस्तों, ये हमारा राष्ट्रीय गीत है। वंदे मातरम की रचना किसने किया था दोस्तों, तो याद रखिएगा बंकिमचंद्र चटर्जी ने। किसने किया था दोस्तों, इसकी रचना किया था बंकिम, बंकिम चंद्र चंद्र चटर्जी। चटर्जी भी लिखा जाता है या फिर चट्टोपाध्याय भी लिखा जाता है। उसी तरह से जनगण मन की रचना किसने किया था, याद रखेंगे दोस्तों, रविंद्रनाथ टैगोर जी ने किया था, रविन्द्रनाथ टैगोर। ये दो सवाल आपके तैयार हो गए, आगे बढ़िए। लेकिन आप भारत का राष्ट्रगीत वंदे मातरम किस उपन्यास से लिया गया, उस उपन्यास का नाम बताना दोस्तों, किस उपन्यास से लिया गया, तो याद रखेगा उपन्यास का नाम है आनंद मठ। क्या नाम है दोस्तों, आनंद मठ। और आनंद मठ की रचना किसने किया है, तो सिंपल सी बात है बंकिमचंद्र चटर्जी नहीं किया होगा, ठीक है, बंकिम चंद्र चंद्र चटर्जी नहीं किया होगा, याद रखेंगे, ठीक है। बंकिमचंद्र चटर्जी ने आनंद मठ की रचना किया, वहीं से इस वंदे मातरम को लिया गया है, ठीक है। बढ़िया सवाल ना। आगे सवाल देखिए, तीसरा सवाल लिख रहा बंकिमचंद्र चटर्जी का उपन्यास आनंद मठ ये किस भाषा में लिखा गया है। देखिए चाहे रविन्द्रनाथ टैगोर की बात करिए, चाहे बंकिमचंद्र चट्टोपाध्याय की बात करिए, ये लोग पश्चिम बंगाल से बिलोंग करते थे और पश्चिम बंगाल की जो अपनी भाषा है वो कौन सी भाषा है दोस्तों, बांग्ला भाषा है। कौन सी है, बांग्ला भाषा है। तो इसकी रचना दोस्तों किसमें किया गया था, बांग्ला भाषा में। उसी तरह से जब राष्ट्रगान रचा गया था ना, उसे भी बांग्ला भाषा में रचित किया गया था, ठीक है। अब आपके लिए जो नए सवाल है, जो मैंने कहा कि संसद भवन से संबंधित मैं सवाल आपको दूंगा, वो सवाल क्या दोस्तों, चलिए एक सवाल मैं आपको यहां देता हूं कि नए संसद भवन में जो बलुआ पत्थर का इस्तेमाल किया गया, किसका दोस्तों, जो बलुआ पत्थर का इस्तेमाल किया गया है, ये मैं किस संदर्भ में बात कर रहा हूं दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, ध्यान दीजिएगा, ये मैं बात कर रहा हूं नए संसद भवन की, ठीक है, नए संसद भवन की। उस नए संसद भवन में जो बलुआ पत्थर लगा दोस्तों, ये बलुआ पत्थर कहां से मंगाया गया था, तो उत्तर क्या रहेगा दोस्तों, राजस्थान से। कहां से मंगाया गया है, <coughs> बलुआ पत्थर और संगमरमर, ये दोनों कहां से मंगाए गए हैं दोस्तों? राजस्थान से मंगाए गए हैं। ये पहला सवाल है। ऐसे ढेर सारे सवाल है, हर स्लाइड पे आपको एक बेहतरीन सवाल मैं दूंगा जो संसद भवन से संबंधित सवाल होगा, ठीक है। आगे बढ़िए, लिख रहा राष्ट्रगीत वंदे मातरम, बहुत ध्यान से पढ़िएगा, राष्ट्रगीत वंदे मातरम का अंग्रेजी में अनुवाद किसने किया था? जी हाँ दोस्तों, तो इसका अंग्रेजी में अनुवाद किया था श्री अरविंदो जी ने। किसने किया था दोस्तों? श्री अरविंदो जी ने इसका अंग्रेजी में अनुवाद किया था। एक सवाल आपके मन में और आ सकता है कि सर ये जो जनगण मन था, ये जो जनगण मन, ये जो हमारा राष्ट्रगान है, इसका सर अंग्रेजी में अनुवाद जो है क्या है? तो इसके अंग्रेजी अनुवाद का नाम परीक्षा में पूछता है, याद रखिएगा इसका नाम है मॉर्निंग सॉन्ग ऑफ इंडिया। क्या है दोस्तों? मॉर्निंग सॉन्ग ऑफ इंडिया, ये इसका नाम है, ये भी याद रखेंगे। ये सारे सवाल परीक्षा में आते हैं, ठीक है। आगे सवाल देखिए, अगला दे रहा है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में राष्ट्रगीत वंदे मातरम को सर्वप्रथम गाया गया? पहली बार दोस्तों किस अधिवेशन में गाया गया था? तो एक तो समय पूछता है, तो समय पूछेगा तो क्या बताएंगे कि अठारह सौ छियानवे में गाया गया। दूसरा पूछता है कहां गाया गया, तो क्या बताएंगे दोस्तों? कलकत्ता अधिवेशन में गाया गया। तीसरा पूछता है दोस्तों इस कलकत्ता अधिवेशन की अध्यक्षता कौन कर रहा था, ठीक है, तब क्या बताएंगे दोस्तों? रहीमतुल्ला सयानी। क्या बताएंगे? रहीम तुल्ला तुल्ला सयानी जी कर रहे थे दोस्तों इस अधिवेशन की अध्यक्षता। अच्छा सवाल सर ये दे दिया है तो सवाल तो ये भी आता है कि जो हमारा राष्ट्रगान है उसे सर्वप्रथम कब गाया गया, ठीक है। तो राष्ट्रगान के बारे में पूछे तो बताएगा इसे सर्वप्रथम 1911 में गाया गया। कहां गाया गया है पूछेगा तो क्या बताएंगे दोस्तों? कलकत्ता अधिवेशन में गाया गया, ठीक है, कलकत्ता अधिवेशन में गाया गया। जैसे यहां अध्यक्ष पूछा था, यहां भी तो पूछ सकता है कि कलकत्ता अधिवेशन की अध्यक्षता कौन कर रहा था, तो याद रखेगा पंडित विशन नारायण जी। कौन कर रहे थे दोस्तों? पंडित विशन नारायण धर जी कर रहे थे, यह भी याद रखेगा। देखिए सवाल को जोड़ना सीखिए, आज क्या पूछा जा रहा है सवाल ये अपनी जगह है, लेकिन और क्या-क्या पूछा जा सकता है ये भी तो इंपॉर्टेंट है, हमें वो भी सीख के चलना है। बात समझ में आ गई ना? कहीं आपको कोई डाउट, कोई दिक्कत परेशानी नहीं ना? चलो आगे आ जाओ। लिख रहा है कि वंदे मातरम को राष्ट्रगीत के रूप में कब स्वीकार किया गया? बहुत बढ़िया सवाल, ठीक है। देखिए आपको यहां दो बातें याद रखना पड़ेगा। एक तो दोस्तों आपको यह भी याद रखना पड़ेगा कि राष्ट्रगान को कब स्वीकार किया गया, ठीक है। तो अगर राष्ट्रगान को कब स्वीकारने की बात आती तो याद रखेगा पहले राष्ट्रगान को स्वीकार किया गया, बाद में राष्ट्रगीत को स्वीकार किया गया। तो पहले यानी कब, याद रखेंगे दोस्तों 24 जनवरी को। जी हाँ दोस्तों, 24 जनवरी 1950 को इसे स्वीकार किया गया था। किसे? जनगण मन को स्वीकार किया गया था, जो हमारा राष्ट्रगान है इसे स्वीकार किया गया। इसके दो दिन बाद 26 जनवरी को राष्ट्रगीत को स्वीकार किया गया। 26 जनवरी 1950 को याद रखेगा जो हमारा राष्ट्रगीत वंदे मातरम है उसे स्वीकार किया गया। ये दोनों सवाल आता है। बच्चा हमेशा कंफ्यूजन में होता है कि राष्ट्रगीत वाले में क्या था, राष्ट्रगान वाले में क्या था। यही रीजन था दोस्तों कि मैंने आपको क्या कर दिया, दोनों दे दिया, ठीक है। अब एक और अच्छा सवाल याद रखेगा, सवाल ये परीक्षा में पूछता है। अब जो संसद वाला सवाल है उसको हम लोग अटेंड कर लेते हैं यहाँ पे, ठीक है। सवाल परीक्षा में मान लीजिए आ जाए कि जो नया संसद भवन है, जो नया संसद है उसमें दोस्तों जो कारपेट का इस्तेमाल किया गया, किसका इस्तेमाल किया गया है, जो कारपेट, कारपेट किसे कहते हैं, कालीन को कहते हैं, ठीक है, जो जमीन पर बिछी होती है, वो कहां से मंगाई गई है, तो एक कालीन दोस्तों मंगाया गया है मिर्जापुर से। ये मिर्जापुर कहां पड़ता है दोस्तों, ये मिर्जापुर उत्तर प्रदेश में है, भदोही के पास में, संत रविदास नगर भदोही और मिर्जापुर, ये दोनों गढ़ माने जाते हैं। यहाँ पर कालीन का गढ़ है, मतलब जान लीजिए कि हर घर में कालीन का ही उद्योग चलता है, यहाँ पर याद रखेंगे। तो मिर्जापुर से दोस्तों क्या मंगाया गया है, कालीन मंगाया गया। आगे बात समझ में, एक एक चीजें आपको बताऊंगा, सब बताऊंगा कि फ्लोर कैसे बना, उसकी जो है रंगाई के लिए, या फिर उसका ब्रास वर्क कहां से हुआ, उसका फॉल सीलिंग कौन करने आया था, सारी बातें हम लोग करेंगे। तो अभी के लिए आप इसे याद रखेंगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं ना। चलो आ जाओ आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल लिख रहा है दोस्तों कि राष्ट्रगीत वंदे मातरम को गाने में कितना समय लगता है, ठीक है, वंदे मातरम को अगर गाया जाए तो कितना समय लगता है। यही सवाल, सेम सवाल दोस्तों राष्ट्रगान पर भी आपको मिलता है कि राष्ट्रगान को गाने में कितना समय लगता है। तो याद रखेंगे राष्ट्रगान को गाने में दोस्तों बावन सेकंड का समय लगता है, ठीक है। अगर राष्ट्रगान का आप शॉर्ट वर्जन गा रहे हैं तब दोस्तों वहां बीस सेकंड का समय लगता है, ठीक है। लेकिन आज का सवाल अलग है, आज का सवाल तो राष्ट्रगीत के बारे में है। तो राष्ट्रगीत को गाने में कितना समय लगता है, एक मिनट पांच सेकंड। चाहे आप ऐसे कहिए, चाहे आप साठ पांच पैंसठ सेकंड बोल दीजिए। तो यहां क्या लिखेंगे दोस्तों, या तो आप लिख लीजिए कि पैंसठ सेकंड में गाया जाता है, या फिर क्या लिख सकते हैं दोस्तों, एक मिनट प्लस पांच सेकंड, ठीक है, दोनों उत्तर सही है, याद रखेंगे, दोनों चीजें आपको ध्यान रखना है, ठीक है। आगे बढ़िए, लिख रहा है कि भारत का राष्ट्रीय पंचांग ग्रेगोरियन कैलेंडर के साथ किस संवत पर आधारित है। जो हमारा राष्ट्रीय पंचांग है दोस्तों किस पर आधारित है यह आपसे पूछा जा रहा है। तो याद रखिएगा राष्ट्रीय पंचांग ये शक संवत पर आधारित है। किस पर दोस्तों, शक संवत पर आधारित है। शक संवत दोस्तों कब शुरू हुआ था, अठहत्तर ईस्वी में शुरू हुआ था। अगला सवाल भी दे रहा है कि किसने चलाया था, तो याद रखिएगा कुषाण राजा, कुषाण राजा कनिष्क। जी हाँ दोस्तों, कुषाण राजा कनिष्क के द्वारा क्या चलाया गया था, यह शक संवत चलाया गया था, ठीक है, यह शक संवत चलाया गया था। शकों का नाश किसने किया था, विक्रमादित्य ने किया था। उसके बाद उन्होंने विक्रम संवत शुरू किया था। तो विक्रम संवत की बात नहीं, जो हमारा कैलेंडर है यह शक संवत को फॉलो करता है। और परीक्षा में हमेशा आता है कि शक संवत की शुरुआत कब होती है, तो अठहत्तर ईस्वी में होती है, यह भी याद रखेंगे, ठीक है। अच्छा, जो स्क्रीन पे सवाल लिखा था संसद वाला, वो सवाल क्या था दोस्तों, वो सवाल था कि संसद भवन में जो नया संसद है, इस संसद भवन में जो सागौन की लकड़ी यूज की गई, कौन सी दोस्तों? सागौन की, सागौन की जो लकड़ी यूज की गई है, ये सागौन की लकड़ी दोस्तों कहां से मंगाई गई है? तो याद रखेगा ये सागौन की लकड़ी महाराष्ट्र से मंगाई गई। कहां से मंगाई गई दोस्तों? ये सागौन की लकड़ी महाराष्ट्र से मंगाई गई। देखिए जब लकड़ी की बात आ गई तो मैं एक और लकड़ी आपको बता दूं। देखिए अगर आपसे पूछे कि, अ, फ्लोरिंग के लिए दोस्तों बांस की लकड़ी मंगाई गई है, ठीक है, लकड़ी मंगाई गई, किसके लिए दोस्तों मंगाई गई बांस की लकड़ी? याद रखेंगे फ्लोरिंग के लिए, ठीक है, फ्लोरिंग के लिए ये जो बांस की लकड़ी आई है ये कहां से आई दोस्तों? ये अगरतला से आई है। सर अगरतला तो पूर्वोत्तर में पड़ता है, वो त्रिपुरा की राजधानी है अगरतला। हाँ तो याद रखिएगा मैं उसी अगरतला की बात कर रहा हूं। वहां से क्या मंगाया गया? वहां से बम्बू मंगाया गया, बांस, ठीक है। और पूर्वोत्तर में दोस्तों बांस के संबंधित दोस्तों कई सारे काम भी चल रहे हैं। और अगर परीक्षा में दोस्तों इस सागौन की लकड़ी के बारे में पूछे तो बताएगा महाराष्ट्र, महाराष्ट्र में कहां से दोस्तों? तो नागपुर से मंगाया गया। महाराष्ट्र में कहां से? नागपुर से इस लकड़ी को मंगाया गया। दो तरह की लकड़ियां हैं, इनको भी आप ध्यान में रखेंगे। कहीं कोई डाउट नहीं ना? नई नई चीजें सीखते चलिए। देखिए हमारे क्लास में आने के बाद कभी भी किसी भी लेक्चर में, आज हमारा 221वां लेक्चर है, किसी भी लेक्चर में आपको ऐसा नहीं महसूस होगा कि सर टाइम पास करें, बल्कि बच्चों का ही मैसेज आता है कि सर एक घंटे की क्लास करिए। अच्छा एक बात मुझे बताइए, अगर यही 30 सवाल पढ़ाने में घंटा भर लगा दूं तो किसका समय का नुकसान हो रहा है? आपके समय का नुकसान होगा। मेरा क्या, मेरा तो चैनल है, मैं तो आधे घंटे के बजाय एक घंटा पढ़ा दूं, लेकिन मुझे लगता है कि नुकसान क्यों करना, मैं अगर अपने पूरे एफर्ट के साथ आधे घंटे में कोई चीज़ पढ़ा सकता हूं तो बेहतर है ना, आपका आधा घंटा ही समाप्त होगा और ऐसे आपका एक घंटा समाप्त होगा। एक घंटा में आप दो क्लास देख लेंगे। हो सकता है बहुत सारे ऐसे बच्चे जिनको पीछे का वीडियो ना देखे हो, तो एक दिन में दो दो चार चार वीडियो देखकर जल्दी जल्दी क्या कर सकते हैं, कवर कर सकते हैं, ठीक है। तो एक बार देखिए, बहुत बढ़िया आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा, ठीक है। आगे बढ़िए, अगले सवाल पर आते हैं। अगला सवाल लिख रहा है दोस्तों कि राष्ट्रीय पंचांग को सरकारी प्रयोग के लिए दोस्तों कब अपनाया गया, ठीक है। देखिए बाकी सारी चीजें तो ये बड़ा डिफिकल्ट सवाल है, क्योंकि बाकी सारी चीजें तो 50 में और आगे पीछे करके अपना ली गई, इसको बहुत बाद में अपनाया गया, इसको उन्नीस सौ सत्तावन में अपनाया गया। और कब अपनाया गया दोस्तों? याद रखेंगे 22 मार्च को अपनाया गया। क्यों सर 22 मार्च को कोई खास दिन है क्या? तो याद रखेंगे, अभी बताऊंगा क्या खास है। 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को इसको सरकारी प्रयोग के लिए अपनाया गया था। अगला सवाल दे रहा है कि राष्ट्रीय पंचांग का पहला महीना कौन सा होता है, ठीक है। तो याद रखिएगा दोस्तों राष्ट्रीय पंचांग का जो पहला महीना होता है वो महीना होता है चैत्र महीना, ठीक है। और जो हम लोग एक त्यौहार मनाते हैं दोस्तों रामनवमी, ठीक है, उसी के समय से दोस्तों इसकी शुरुआत मानी जाती है। इसी तरह से जो अंतिम महीना होता है ये कौन सा होता है? तो अंतिम महीना दोस्तों क्या होता है? फागुन का महीना होता है। ये फागुन के महीने में हम होली का त्यौहार मनाते हैं, ये दोस्तों अंतिम महीना माना जाता है, तो इसको भी याद रखेंगे, ठीक है।
फिलहाल आप चैत्र को देखेंगे तो चैत्र दोस्तों ये अप्रैल से शुरू होता है अगर इंग्लिश महीने की बात करेंगे, और फागुन जो होता है दोस्तों ये मार्च में होता है तो मार्च में समाप्त होता है। तो आपने देखा होगा कि भारत सरकार का जो वित्तीय वर्ष है, क्या है दोस्तों, भारत सरकार का जो वित्तीय वर्ष है, ठीक है, ये वित्तीय वर्ष दोस्तों कब शुरू होता है, तो याद रखिएगा भारत सरकार का वित्तीय वर्ष इसकी शुरुआत हमेशा होती एक अप्रैल से। कब होती है दोस्तों? एक अप्रैल से, और ये समाप्त होता है 31 मार्च पर, ठीक है। ये दोस्तों वित्तीय वर्ष, इसी को हम फाइनेंशियल ईयर भी कहते हैं। क्या कहते हैं? फाइनेंशियल ईयर भी कहते हैं। इसको याद रखेंगे। बढ़िया सवाल है ना, कहीं कोई दिक्कत नहीं। चलिए एक चीज और याद रखेगा, एक अधिवर्ष से सवाल पूछता है तो वो सवाल भी मैं आपको दे दूंगा, ठीक है। लेकिन यहां पर अब संसद भवन वाली बात हो गई। अभी संसद भवन में सिर्फ तीन लाइन की बातें किया। एक बात किया कि बलुआ पत्थर कहां से इस्तेमाल किया जाता है, तो राजस्थान से आता है। दूसरा बात किया कारपेट कहां से मंगाया जाता है, तो हमने कहा मिर्जापुर से, याद रखिएगा। तीसरा हमने बताया दोस्तों जो लकड़ी मंगाई गई है, सागौन की लकड़ी, वो महाराष्ट्र के नागपुर से मंगाई गई है। और फ्लोरिंग के लिए जो बांस मंगाया गया है वो त्रिपुरा की राजधानी अगरतला से मंगाया गया है। ये हमने अभी तक चार पॉइंट पढ़ा, ठीक है। अब एक सवाल और मैं आपको दे रहा हूं दोस्तों, स्टोन जाली वर्क्स। जी हां दोस्तों याद रखेगा, स्टोन जाली वर्क्स, स्टोन जाली वर्क्स, ठीक है। देखिए पूरे भारत में हर जगह की अपनी एक खासियत है, हर जगह अपने तरह के दोस्तों काम होते हैं। जैसे जाली वर्क के लिए बड़ा प्रसिद्ध है, जैसे मिर्जापुर दोस्तों इसलिए कालीन मंगाया, ऐसा नहीं कि भारत में कालीन और कहीं नहीं बनता, बहुतों जगह बनता है, लेकिन मिर्जापुर का कालीन पॉपुलर है, ठीक है, उसे ओडीओपी में भी रखा गया, ठीक है। इसी तरह से जब यहाँ स्टोन जाली वर्क्स की बात करेंगे तो ये दो जगह से आता है, एक तो राजस्थान में एक स्थान है दोस्तों राजनगर, ठीक है, और एक उत्तर प्रदेश में स्थान है नोएडा से। इस जाली वर्क्स के लिए दोस्तों जो कारीगर आए हैं दो जगह से आए हैं, कहां कहां से आए हैं दोस्तों, तो एक तो राजनगर से आए हैं, ये राजनगर कहां पर दोस्तों, राजनगर राजस्थान में है। दूसरा दोस्तों और कहां से कारीगर आए हैं, नोएडा से आए हैं। नोएडा कहां दोस्तों, उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश में गौतम बुद्ध नगर जिला जो है दोस्तों उसके अंतर्गत नोएडा और जो नया नोएडा है वो आता है, इसको याद रखेंगे, ये अच्छा सवाल आपके लिए हो जाएगा, ठीक है। तो ये अभी यहां पर हर एक स्लाइड पर एक दो सवाल हम लोग कवर करते चलेंगे आराम से, ठीक है। आगे बढ़िए, अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल लिख रहा है कि सामान्य वर्ष में राष्ट्रीय पंचांग कब शुरू होता है? अगर वर्ष क्या है सामान्य, देखिए आप जानते हैं सामान्य वर्ष में 365 दिन होते हैं, ठीक है, और जब लीप वर्ष होता है दोस्तों तब क्या होता है दोस्तों, एक दिन बढ़ जाता है और ये तीन सौ छाछठ दिन हो जाता है, ठीक है। अच्छा यहां पर मुझे एक डाउट है, इसलिए मैं यहां पर स्टार लगा रहा हूं, इन दोनों सवालों में दोस्तों स्टार लगा रहा हूं, ठीक है। मैंने भारत सरकार की साइट पर जब इस चीज को चेक किया तो मुझे मिला दोस्तों कि यह दिन दोस्तों 22 मार्च को शुरू होता है और यह दिन 21 मार्च को शुरू होता है, ठीक है, ऐसा माना जाता है। लेकिन मुझे और, और भी कई सारे ऐसे रेफरेंस मिले, क्योंकि यहां पर एक दिन ज्यादा होता है तो उस प्रकार देखा जाए तो दोस्तों 22 यहां पर होना चाहिए था, 21 यहां पर होना चाहिए था, लेकिन क्योंकि अब भारत सरकार की साइट पर ही दोस्तों ये डेटा अवेलेबल है, इसलिए दोस्तों मैं इसमें ज़्यादा छेड़छाड़ नहीं कर सकता। एक बार मैंने इसीलिए स्टार लगा दिया है, आप समझदार एक बार आप भी ढूंढ के मुझे बताइएगा कि मैं जो मेरा कंफ्यूजन है वो उसका सही उत्तर क्या होगा, ठीक है। एक बार बताइएगा, सवाल है, है तो मैंने सवाल इसलिए यहाँ पर रखा कि मैं कभी-कभी ऐसा जब डाउट आता है ना, मैं सोचता हूँ बच्चों को दोनों बातें बता दूं कि देखिए इस पे थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, एग्जाम में आपको परेशान नहीं करेगा, कोई एक ही ऑप्शन मिलेगा, ठीक है, क्योंकि दोनों देगा तो आयोग भी फंस जाएगा, रियल डेटा कुछ और कहेगा और जो है भारत सरकार की साइड कुछ और कहेगी, तो ऐसे में क्या होगा, कॉन्फ्लिक्ट होगा, ठीक है। और उससे बचने का यही उपाय है कि हम दोनों चीजों को जानते रहें। आगे बढ़िए दोस्तों, अगला सवाल देखिए, ठीक है। लीप वर्ष वगैरह तो आप जानते होंगे, लीप वर्ष में एक दिन बढ़ जाता है, ठीक है, इसको याद रखेंगे। हर चार साल पे एक साल, हर चा, चार साल पे क्या होता है दोस्तों, लीप वर्ष होता है, याद रखेंगे। कोई भी किसी भी सन, जैसे मान लीजिए दो हज़ार चौबीस आने वाला, ठीक है, अब 2024 को दोस्तों जब आप चार से भाग देंगे, ठीक है, तो चार पंजे बीस, और जब इसको भाग देंगे तो पूरा डिवाइड हो जाएगा। अगर दोस्तों याद रखिएगा, मैं शॉर्टकट बता देता हूं आपको, अगर डिवाइड हो जाता है तो इसका मतलब दोस्तों क्या है, वह लीप वर्ष है, ठीक है, यानी 2024 क्या है दोस्तों, ये लीप वर्ष है। और जब लीप वर्ष होता है तो फरवरी जो होता है दोस्तों, ये क्या हो जाती है, उनतीस की हो जाती है। कभी जब ज्योग्राफी में आएंगे तो सारा कॉन्सेप्ट मैं आपका क्लियर करा दूंगा कि ऐसा होता ही क्यों है। आगे बढ़िए, भारत का राष्ट्रीय वाक्य क्या है दोस्तों, तो भारत का जो राष्ट्रीय वाक्य है दोस्तों, राष्ट्रीय वाक्य का इसे हमें कहना चाहिए ध्येय वाक्य, ठीक है, भारत का ध्येय वाक्य, ठीक है, क्या है दोस्तों, तो याद रखेंगे सत्यमेव जयते। क्या है, सत्यमेव जयते ध्येय वाक्य है। एक सवाल यहां से बनता है कि सत्यमेव जयते कहां से लिया गया है, तो याद रखिएगा इसे लिया गया है मुंडक उपनिषद से। कहां से लिया गया दोस्तों, इसे मुंडक उपनिषद से लिया गया है, याद रखेंगे। मुंडको, मुंडक उपनिषद में ये जो उ है ना, यही जुड़ करके मुंडकोपनिषद कहा जाता है, ठीक है। तो घबराने वाली बात नहीं है, जब संधि कर देंगे इसका तो क्या हो जाएगा, मुंडकोपनिषद हो जाएगा। अब यहां पर कुछ अच्छे सवाल मैं बताता हूं जो संविधान से संबंधित है। दोस्तों हमारे जो नया संसद भवन बना है, ठीक है, जो नया संसद भवन बना है, यहां पर जरा आप दो चीजों को याद रखिएगा, ठीक है। एक तो याद रखिएगा दोस्तों अशोक का प्रतीक, क्या याद रखेंगे दोस्तों, एक अशोक का प्रतीक याद रखेगा और एक अशोक चक्र याद रखेगा, ठीक है। पहले प्रतीक की बात करते हैं दोस्तों, अशोक प्रतीक की बात करेंगे तो अशोक का जो प्रतीक है ये दो जगह से मंगाया गया, ठीक है। अशोक का प्रतीक अलग मंगाया गया और अशोक का जो चक्र है उसे इंदौर से मंगाया गया। ये जो प्रतीक है दोस्तों इसे मंगाया गया औरंगाबाद से। कहां से मंगाया गया दोस्तों, इसे औरंगाबाद से मंगाया गया। औरंगाबाद दोस्तों कहां पर है, औरंगाबाद तो महाराष्ट्र में है, ठीक है। देखिए हर चीजों को अलग-अलग जगह से लिया गया। नए संसद भवन की बात कर रहे हैं, इसी तरह से जो दूसरा स्थान है वो है दोस्तों जयपुर। वो क्या दोस्तों, जयपुर। और जयपुर कहां पड़ता है दोस्तों, राजस्थान में। जब कभी दोस्तों आपसे चक्र के बारे में पूछे, ठीक है, कि नए संसद भवन में, नए संसद भवन में जो अशोक का चक्र लगा है वो दोस्तों कहां से मंगाया गया है, अशोक चक्र को कहां से मंगाया गया? तब आप क्या बताएंगे दोस्तों, इसे मंगाया गया इंदौर से। कहां से मंगाया गया दोस्तों? इंदौर से। और इंदौर कहां है दोस्तों? यह मध्य प्रदेश में स्थित है। इंदौर मध्य प्रदेश से मंगाया गया। अच्छा एक बात बताओ, ये जो संसद वाला स्पेशल टॉपिक मैं आपको इसमें जोड़ कर दे रहा हूं, ये आपको पता था क्या? कोई भी ऐसा बच्चा, सिंगल बच्चा ऐसा है जिसे सारी जानकारी हो कि ये ये चीजें जो नई संसद भवन में यूज की गई हैं वो दोस्तों क्या क्या चीजें हैं, ये पता है क्या आपको? नहीं पता है तो आज जान जाइए, कॉपी कलम लीजिए, नोट्स बनाइए और याद रखिएगा, क्योंकि आने वाले समय में भर भर के परीक्षा में सवाल पूछा जाएगा। पहले बता दे रहा हूं, STUDY91 के प्लेटफॉर्म से दोस्तों कई सारे विषय के लिए किताबें भी जारी की गई। देखिए हमारे अपने कोर्स हैं, हमारी अपनी किताबें हैं, बहुत मन से, बड़ी लगन से, बड़ी स्थिरता के साथ हम किताबों पर काम करते हैं। यही रीजन है कि ये स्लाइड जल्दी चेंज नहीं होती। अब एक बार आइए स्लाइड ना, अब महीनों, दो महीनों तक दोस्तों यही स्लाइड चलती रहेगी, क्योंकि किताबें हर 10 दिन पे थोड़े बनती हैं। आप भी समझदार हैं। देखिए कहीं से मैटर चोरी करके कॉपी पेस्ट करके किताबें बनाना आसान है, लेकिन आपका दिल जीतना मुश्किल है। आप जो चाहते हैं पढ़ना वो किताब में हो, उसके लिए तो लिखना पड़ेगा एक एक लाइन, ठीक है। और एक एक लाइन लिखने का जिसके अंदर सामर्थ्य होगा, क्षमता होगा, वही लिख पाएगा, ठीक है। ये चोर उचक्के लोग नहीं लिख पाएंगे। कुछ लोग ऐसे हैं एक बार में 30 किताब लॉन्च करें, उनसे पूछ के देखिए 30 किताब तुमने हाथ से लिख के दिखाओ, कितने दिन में लिखोगे? 3 साल लग जाएगा उसको 3 किताब लिखने में, और शायद 3 साल में भी 30 किताब ना लिख पाए। हकीकत यही है ना। इसीलिए दोस्तों मैं आपको ये समझाने का प्रयास कर रहा हूं कि देखिए बहुत मेहनत लगता है, आप बेवकूफ नहीं है। ये अलग बात है कि कोई आपको बेवकूफ बना जाता है। आप एक बार किताब लेके देखिए, हर एक किताब की अपनी खासियत है, अपना पैटर्न है, ठीक है। ये हमारा हेल्पलाइन नंबर दोस्तों, कॉल करके संपर्क कर सकते हैं। किताबें आपको ऑनलाइन मिल जाएंगी हमारे वेबसाइट पर, एप्लीकेशन पर, वहां आके ऑर्डर कीजिए। किताबें अधिकतम 48 आवर्स में दोस्तों किताबें आपके घर पहुंच जाएंगी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल दे रहा है कि भारत का राष्ट्रीय पुष्प कौन सा है। अब आप कहेंगे सर ये सबसे आसान सवाल, ठीक है, आसान तो है, बच्चा बच्चा जानता है दोस्तों कि भारत का राष्ट्रीय पुष्प कौन सा है, कमल। राष्ट्रीय पुष्प क्या है, कमल है। अब यहां पे मैं कुछ नया सवाल जोड़ूंगा दोस्तों। जो नया संसद भवन बना है, जो नया संसद भवन बना है उसमें दोस्तों कमल की थीम का यूज कहाँ किया गया, ठीक है। कमल का, कमल का थीम दोस्तों ये कहां पर यूज किया गया है, कमल थीम पर कौन सा सदन बना हुआ है, तो याद रखें दोस्तों राज्यसभा बना हुआ है। क्या बना हुआ दोस्तों, जो राज्यसभा है, राज्यसभा की जो छत है, राज्यसभा की जो छत है दोस्तों, ठीक है, वो किस पर बनी है, उस पर कौन सा थीम है दोस्तों, उस पर कमल का थीम है, ठीक है। उसी तरह से जो लोकसभा है उस पर दोस्तों मयूर के पंख है, मोर के पंख के थीम पर वो बना हुआ है, ठीक है। एक चीज और याद रखिएगा दोस्तों, राज्यसभा पे अगर आप कलर की बात करेंगे दोस्तों तो इसका कलर होता है दोस्तों रेड, ये रेड थीम पर राज्यसभा बना होता है। और जो नया राज्यसभा है उसमें दोस्तों सीट की संख्या कितनी है, सबसे ज्यादा जरूरी बात तो ये है कि उसमें सीट की संख्या कितनी है, याद रखेंगे दोस्तों यहां सीट की संख्या है तीन सौ कितना दोस्तों? तीन सौ चौरासी सीट है नए वाले किसमें? राज्यसभा में। इसी तरह से नए लोकसभा की बात भी हो सकती है, तो नए लोकसभा की बात आगे मयूर वाले पे कर लेंगे, ठीक है। आगे देखिए लिख रहा कमल का वानस्पतिक नाम क्या है। वानस्पतिक नाम मतलब क्या हो गया दोस्तों, इसका साइंटिफिक नेम आपको बताना है। याद रखेगा नेलम्बो न्यूसीफेरा। क्या नाम दोस्तों? नेलम्बो, नेलम्बो न्यूसीफेरा, न्यूसीफेरा, ठीक है, नेलम्बो न्यूसीफेरा दोस्तों ये इसका क्या है, साइंटिफिक नाम है। अच्छा, आपके मन में तो एक बात आई गया होगा कि चल चलिए, अच्छा पहले इसको कर लेते हैं हम लोग। राष्ट्रीय पक्षी दोस्तों कौन सा है? तो बच्चा बच्चा जानता है कि राष्ट्रीय पक्षी क्या है, मयूर। मयूर कहिए चाहे मोर कहिए, एक ही बात है, ठीक है। अब बात आ जाती दोस्तों कि नए संसद भवन में जो लोकसभा है, नए संसद भवन में, नया संसद भवन जो है दोस्तों, नया संसद भवन जो बना है उसमें दोस्तों जो लोकसभा है, जो लोकसभा है, इस लोकसभा की जो छत है दोस्तों, छज्जा जो है वो मयूर, अ, मयूर की थीम पर बनाया गया, ठीक है। उसमें मयूर के पंख मिलेंगे। और अगर कलर की बात करेंगे तो दोस्तों ग्रीन थीम पर काम करता है। अगर सीट की बात करेंगे तो सीट कितनी दोस्तों, 888 सीट है। कितनी है दोस्तों? जैसे यहाँ तीन सौ चौरासी सीट पड़ा था ना, उसी तरह से यहाँ पर 888 सीट है दोस्तों। यहाँ पर संयुक्त अधिवेशन की बात आती है कि जब कभी सर संयुक्त अधिवेशन होगा या कभी संयुक्त सत्र बुलाया जाएगा तब दोस्तों, या सत्र या अधिवेशन होगा तब दोस्तों यहाँ पर अधिकतम सदस्य संख्या कितनी हो सकती है, अधिकतम जो सीट है दोस्तों वो कितनी रखी गई है, वो रखी गई दोस्तों 1272 सीट। कितनी है दोस्तों? अगर मान लो कभी कॉन्फ्लिक्ट होता है, लोकसभा राज्यसभा को एक साथ बुला लिया जाए तो याद रखेगा 1272 सीट की दोस्तों यहाँ पर व्यवस्था किया गया, ठीक है, 1272 इसको याद रखेंगे। कोई दिक्कत आपको, कहीं कोई समस्या? आठ चार बारह के दो हासिल लगा, एक की आठ आठ सोलह एक सत्रह और आठ तीन ग्यारह एक बारह। देखिए आप इन दोनों को जोड़ दीजिए, ठीक है भाई, ये वाला मैक्सिमम लिमिट, ये वाला मैक्सिमम लिमिट, इन दोनों को जोड़ देंगे तो क्या आंसर आ जाएगा, ये आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो कोई भी एक याद रखना है, आप घटा जोड़ करके याद रख सकते हैं, ठीक है। ये बहुत आसान सा, अ, फार्मूला है जिसको देख करके आप समझ सकते हैं। आगे बढ़ा जाए, अगले सवाल पर आया जाए, आगे सवाल पढ़ते हैं। अगला सवाल दे रहा है दोस्तों, जैसे आपको कमल का अभी नाम बताया था नेलम्बो न्यूसीफेरा, उसी तरह से दोस्तों मोर का ये वैज्ञानिक नाम क्या है, ठीक है। अभी आपने पीछे क्या पढ़ा दोस्तों, पीछे आपने पढ़ा कमल का, ठीक है। कमल का क्या पढ़ा दोस्तों, कमल का पढ़ा नेलम्बो, नेलम्बो न्यूसीफेरा, नेलम्बो न्यूसीफेरा नाम पढ़ा। उसी तरह से मोर का वैज्ञानिक नाम क्या है, तो इसका वैज्ञानिक नाम है दोस्तों बहुत आसान सा है, पावो क्रिस्टेटस। क्या नाम है दोस्तों? पावो, पावो क्रिस्टेटस, पावो क्रिस्टेटस, ये मोर का क्या है दोस्तों, वैज्ञानिक नाम है। एक सवाल जो और आता दोस्तों कि मोर को राष्ट्रीय पक्षी के रूप में कब स्वीकार किया गया, ठीक है, मोर को राष्ट्रीय पक्षी के रूप में कब स्वीकार किया गया, तो ये सवाल बहुत सारे बच्चों को नहीं पता है। याद रखिएगा उन्नीस में, 26 जनवरी उन्नीस को दोस्तों इसको राष्ट्रीय पक्षी के रूप में स्वीकार किया गया। जैसे राष्ट्रीय पंचांग कब स्वीकार किया गया, वो 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को स्वीकार किया गया। उसी तरीके से राष्ट्रीय पक्षी कब स्वीकार किया गया, ये उन्नीस में स्वीकार किया गया। कब किया गया? उन्नीस तिरसठ में, याद रहेगा आपको। चलिए आगे बढ़ते हैं। लिख रहा भारत का राष्ट्रीय पशु कौन सा है? याद रखेगा दोस्तों, पूर्व में, पूर्व में तो राष्ट्रीय पशु कौन सा था? शेर था, ठीक है, शेर था, लेकिन वर्तमान में दोस्तों चेंज हो गया है, ठीक है। वर्तमान में, वर्तमान में राष्ट्रीय पशु कौन सा है दोस्तों? तो वर्तमान में राष्ट्रीय पशु चीता को कहा जाता है, बाघ को कहा जाता है, एक ही बात है, या फिर कहीं कहीं आपको मिल जाएगा रॉयल बंगाल टाइगर। क्या मिल जाएगा? रॉयल बंगाल टाइगर। ये तीनों आपको याद रखना है, ठीक है, रॉयल बंगाल टाइगर। एक चीज और दोस्तों, इसे कब राष्ट्रीय पशु के रूप में स्वीकार किया गया था? तो 1973 में, ठीक है, अप्रैल 1973 के समय, ये वही समय दोस्तों जब प्रोजेक्ट टाइगर स्टार्ट किया गया था, ठीक है, उसी दौरान दोस्तों इसे भी स्वीकार किया गया था, इसे भी याद रखेंगे। एक और सवाल दे देता है कि बाघ का वैज्ञानिक नाम क्या है, ठीक है, बाघ का साइंटिफिक नेम क्या है? तो याद रखेगा पैंथेरा टाइग्रिस। क्या बोलते हैं दोस्तों इसे? इसे कहते हैं पैंथेरा टाइग्रिस, पैंथेरा टाइग्रिस। अभी तक दोस्तों कुल तीन चीजों का नाम पढ़ा है। एक तो आपने कमल का पढ़ा है, ठीक है, नेलम्बो न्यूसीफेरा, दूसरा मोर का पढ़ा है पावो क्रिस्टेटस, तीसरा बाघ का पढ़ा है जिसमें आपने क्या पढ़ा? टाइग्रिस पढ़ा, ठीक है, पैंथेरा टाइग्रिस, याद रहेगा आप सभी को। तो ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट सवाल हैं जो आपसे आपकी परीक्षा में पूछा जा सकता है, तो इसको लेके एकदम तैयार रहिए, ठीक है। आगे बढ़िए, ये बताई दिया आपको अप्रैल 1973 में इसको जो है राष्ट्रीय पशु के रूप में बाघ को स्वीकार किया गया, इसके पहले शेर था, ठीक है। अगला सवाल देखिए, कह रहा भारत का राष्ट्रीय फल कौन सा है, ठीक है। राष्ट्रीय फल हम किसे कहते हैं दोस्तों? राष्ट्रीय फल हम आम को कहते हैं, ठीक है, आम, आम फलों का राजा भी होता है इसलिए इसे राष्ट्रीय फल कहते हैं, ठीक है। इसका वानस्पतिक नाम क्या है? देखिए आम को इंग्लिश में मैंगो कहते हैं, तो मैंगो से एक शब्द बना दीजिएगा मैंगीफेरा। क्या बनाएंगे दोस्तों? मैंगीफेरा। मैंगो से शब्द बन जाएगा मैंगी, मैंगीफेरा इंडिका। क्या बन जाएगा दोस्तों? मैंगीफेरा, मैंगीफेरा इंडिका, ठीक है। ये दोस्तों इसका क्या नाम है? साइंटिफिक नाम है। आगे लिख रहा है दोस्तों भारत का राष्ट्रीय वृक्ष कौन सा है? तो राष्ट्रीय वृक्ष है दोस्तों बरगद। क्या है दोस्तों? बरगद। बरगद को इंग्लिश में दोस्तों बनियान ट्री भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? बनियान ट्री भी कहा जाता है, इंग्लिश में कहा जाता है, तो इसे याद रखेंगे। इसे भी बाद में स्वीकार किया गया, ये 1950 में स्वीकार किया गया था, ठीक है, 1950 में इसे स्वीकार किया गया था। और ये जो राष्ट्रीय वृक्ष है दोस्तों, ये जो हमारा नया संसद भवन है, नया संसद भवन का जो प्रांगण है दोस्तों, उस प्रांगण में कौन सा वृक्ष लगा हुआ दोस्तों? तो याद रखेंगे वहां पर ये बनियान ट्री या बरगद का वृक्ष लगा लगाया गया है, ये भी याद रखेंगे, ठीक है। अच्छा, इसको कब स्वीकार किया गया? आम को, तो आम को भी, बरगद को, इन सबको दोस्तों 1950 में स्वीकार किया गया था, ये आप याद रखेंगे। अब जो संसद भवन का नया सवाल है, ठीक है, जैसे आपने पीछे दोस्तों आपने पढ़ा था बलुआ पत्थर, वैसे ही दोस्तों अगर पूछ दे कि संगमरमर, संगमरमर, ठीक है, कहां पर दोस्तों जो नया संसद भवन बना है उसमें जो संगमरमर यूज किया गया वो कहां से मंगाया गया है? तो याद रखिएगा राजस्थान से मंगाया गया। राजस्थान में कहां से आया? याद रखिएगा अंबाजी से मंगाया गया। कहां से? अंबाजी, एक स्थान है अंबाजी, वहां से दोस्तों संगमरमर मंगाया गया। क्या मंगाया गया? संगमरमर, जो हमारे नए संसद भवन में क्या किया गया है, यूज किया गया है, इसे भी आप याद रख लीजिए। आगे बढ़िए अगले सवाल पर। अगला सवाल दे रहा है कि बरगद का वानस्पतिक नाम क्या है, ठीक है, वानस्पतिक नाम क्या दोस्तों, तो बरगद का, बरगद को इंग्लिश में देखिए बनियान ट्री कहा जाता है, उसको वानस्पतिक नाम में आएंगे तो याद रखिएगा इसका नाम है फाइकस, ठीक है। आप कहेंगे सर साइकस फाइकस तो ये कोई प्रजाति होती है, हाँ वहीं से याद रखिएगा, ठीक है। और इसके आगे लिखिएगा बेंगालेसिस, क्या लिखेंगे, बेंगा, बेंगालेंसिस, ठीक है, फाइकस बेंगालेंसिस, ठीक है। थोड़ा सा लंबा चौड़ा नाम है, घबराइएगा मत, आराम से याद रखिएगा। लिख रहा भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव कौन सा, राष्ट्रीय जलीय जीव दोस्तों ये गंगा डॉल्फिन को कहा जाता है। किसे कहा जाता है, गंगा डॉल्फिन को राष्ट्रीय जलीय जीव कहा जाता है, ठीक है। और गंगा डॉल्फिन को राष्ट्रीय जलीय जीव के रूप में कब स्वीकार किया गया था, याद रखिएगा इसको घोषित किया गया था 5 अक्टूबर को। अब आप कहेंगे सर इतना फर्राटेदार तरीके से आप कैसे लिखते चल रहे हैं, इसलिए लिख रहा हूं दोस्तों क्योंकि हर साल 5 अक्टूबर को क्या मनाया जाता है, याद रखेगा ये राष्ट्रीय जलीय जीव दिवस मनाया जाता है। क्या मनाया जाता है दोस्तों, ये या गंगा डॉल्फिन दिवस मनाया जाता है, ठीक है। परीक्षा में डॉल्फिन दिवस आजकल देता है, ठीक है, डॉल्फिन दिवस। ये डॉल्फिन दिवस कब मनाया जाता है, याद रखेंगे ये डॉल्फिन दिवस 5 अक्टूबर को मनाया जाता है। एक सवाल और आप यहाँ पे याद रखिएगा, डॉल्फिन अनुसंधान संस्थान कहां पर बन रहा है, क्या सवाल आता है, डॉल्फिन अनुसंधान संस्थान, ठीक है, ये कहां पर बन रहा है दोस्तों, तो ये पटना में बन रहा है, पटना बिहार में डॉल्फिन अनुसंधान संस्थान बन रहा है, इसे भी आप याद रख लेंगे, ठीक है। ये सब साथ साथ याद करते चलिए, बड़ा अच्छा सवाल है, ठीक है। चलिए अब संसद भवन वाली बात कर लेते हैं दोस्तों। याद रखिएगा संसद भवन में एम सैंड, जी हाँ दोस्तों, एम सैंड, एम सैंड का प्रयोग किया गया है। ये एम सैंड कहां से मंगाया गया है, तो हरियाणा में एक जगह दादरी, ठीक है, हरियाणा में एक जगह कौन सा दोस्तों, दादरी जगह है, वहां से दोस्तों सैंड वगैरह, ठीक है, एम सैंड्स वगैरह मंगाया गया है, ये आप याद रखेंगे। एक सवाल और याद रखिएगा, केसरिया ग्रीन स्टोन कहां से मंगाया गया है, Kesariya, Kesariya green stone, green stone दोस्तों कहां से मंगाया गया है, याद रखेंगे दोस्तों यह उदयपुर से मंगाया गया। केसरिया ग्रीन स्टोन कहां से मंगाया गया है, यह उदयपुर से मंगाया गया, ठीक है। आगे बढ़िए, अगला सवाल लिख रहा भारत का राष्ट्रीय विरासत पशु कौन सा। देखिए पशु नहीं पूछ रहा, जल्दीबाजी में बच्चे गलत जवाब दे दे तो अलग बात है, यहाँ विरासत पशु पूछ रहा है और विरासत पशु जब पूछेगा तब आप दोस्तों हाथी को बताएगा कि ये राष्ट्रीय विरासत पशु किसे घोषित किया गया है, हाथी को। लिख रहा भारतीय रुपए का प्रतीक चिन्ह ये कब स्वीकार किया गया, तो जैसे भारतीय रुपए का प्रतीक चिन्ह है क्या दोस्तों, ऐसे बनता है ना सिंबल, ये रुपए वाला जो सिंबल है इसे भारत सरकार ने कब स्वीकार किया, तो याद रखेगा 15 जुलाई 2010 को। कब स्वीकार किया था दोस्तों, 15 जुलाई 2010 को स्वीकार किया था। और इसे किसने डिजाइन किया था दोस्तों, तो याद रखेगा आईआईटी मुंबई से पीजी थे दोस्तों, आईआईटी मुंबई से पीजी किए हुए थे। इनका नाम है डी उदय कुमार। क्या नाम दोस्तों? डी डी उदय कुमार। इन्होंने दोस्तों इस डिजाइन को तैयार किया था, जिसे आरबीआई ने क्या कर लिया था, स्वीकृत कर लिया था। ठीक है, एक सवाल और आता दोस्तों, संसद भवन से संबंधित सवाल है। फॉल सीलिंग वगैरह जानते हैं ना, फॉल सीलिंग, ठीक है, फॉल्स सीलिंग दोस्तों, फॉल सीलिंग की जो डिजाइन है हमारे संसद में, ठीक है, वो दोस्तों कहां से लिया गया है? आप सोच भी नहीं सकते वहां से मंगाया गया है। ये मंगाया दोस्तों दमन दीव से। इसके कारीगर कहां से आए थे दोस्तों? इसके कारीगर कहां से चलकर आए थे? दमन दीव से चलकर आए थे, ये आप याद रखेंगे। इसी तरह से एक बढ़िया सवाल और दिमाग में आ गया दोस्तों, नए संसद भवन में जो ब्रास वर्क किया गया, जी हाँ दोस्तों, ब्रास वर्क जो किया गया है, इसके जो कारीगर थे ये कहां से आए थे दोस्तों? ये कारीगर दोस्तों अहमदाबाद से आए थे। कहां से? अहमदाबाद। और अहमदाबाद कहां दोस्तों? गुजरात में, ठीक है। तो अहमदाबाद गुजरात से दोस्तों इसके कारीगर आए थे जो ब्रास वर्क का काम करके गए, ठीक है। ये सारी चीजें दोस्तों आप याद रखिएगा, जो मेरे दिमाग में आया वो सारी चीजें मैंने आपको बता दिया। मुझे लगता है कि इतनी चीजें काफी हैं आज के क्लास के लिए, तो आप जुड़े रहिए। बहुत जल्द दोस्तों आपका संविधान भी समाप्त होने वाला, आज इकहत्तरवां लेक्चर हो गया। मैं कोशिश करूंगा 75 लेक्चर पर यह संविधान पूरी तरह से समाप्त हो जाए। अब आगे जो हम टॉपिक पढ़ेंगे दोस्तों, संविधान संशोधन पढ़ेंगे, ठीक है, कि किस तरह से संविधान संशोधन हुआ, कौन-कौन सा संविधान संशोधन इंपॉर्टेंट है, जहां से प्रश्न बन सकते हैं, उन टॉपिक के बारे में पढ़ा जाएगा। उसके बाद ये संविधान जो है पूरी तरह से समाप्त हो जाएगा। ऐसे विषय जो पूरी तरह से पढ़ा दिए गए हैं, ये उन्हीं के हैंड रिटन नोट्स हैं। बाकी दोस्तों हमारे अपने वेबसाइट से और एप्लीकेशन से नए स्मार्ट ई नोट्स भी जारी किए गए हैं, जबरदस्त नोट्स, मतलब एक एक हजार पेज के नोट्स दोस्तों बहुत कम प्राइस पर रखे गए हैं, उन्हें भी आप परचेज कर सकते हैं। एक बार जाकर आप नोट्स वाले ई बुक वाले सेक्शन में जाके देखिए, वहां पर डेली हर दूसरे तीसरे दिन एक नए ई बुक को अपडेट किया जा रहा है, जो कि यहां पर तो नहीं है, लेकिन वहां चेक करेंगे तो आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो सेशन आज ही समाप्त होता है, उम्मीद करता हूं अच्छा लगा होगा। एक ईमानदारी से एक निवेदन आप सभी से है, अगर आपको लग रहा हो कि नितिन सर ने मेहनत किया है और डेली अपनी क्लास में मेहनत करते हैं, तो क्लास देखने के तुरंत बाद दोस्तों आप लाइक जरूर से किया करिए, एक छोटा सा कमेंट पिन किया करिए, चाहे जो लिख करके आपको अच्छा लगा बुरा लगा, चाहे जो इच्छा हो वो एक बार आप कमेंट जरूर किया करिए, और हो सके तो वीडियो को शेयर करिए, ठीक है। अपने व्हाट्सएप ग्रुप में, टेलीग्राम ग्रुप में, अपने फेसबुक पर कहीं भी वीडियो को शेयर कर सकते हैं, ठीक है। ये निवेदन आप सभी से है। तो चलिए आज का सेशन ही समाप्त होता है, मिलते हैं दोस्तों अगले लेक्चर में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। जय हिंद, जय Bharat, thank you, thank you so much.